नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। 2024 का लोकसभा चुनाव सर पर है। ऐसे में बिहार NDA में seat sharing में हो रही देरी को लेकर तमाम सहयोगी दलों के बीच टेंशन बढ़ रही है। आपको बता दें, जो सहयोगी दल है उन्हें ये डर सता रहा है क्योंकि जब से जदयू वापस आई है nda में, सहयोगी दलों को ये डर है कि कहीं उनके सीटों में कटौती न कर दी जाए। ऐसे में जो बिहार भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं वो सहयोगियों को मनाने में जुट गए हैं। बंद कमरों में बातचीत हो रही है, लेकिन ये मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कि बिहार NDA में सब कुछ ठीक है। शनिवार को नित्यानंद राय संतोष मांझी से मुलाकात के बाद बाहर निकले तो दोनों मुस्कुराते हुए दिखे। दोनों ने दावा किया कि nda में कहीं कोई समस्या नहीं है। नित्यानंद राय ने कहा कि कोई समस्या नहीं है, हम लोग एक साथ थे और एक ही रहेंगे, समय पर सब कुछ सामने आ जाएगा, nda में ऑल is well है। संतोष कुशवाहा ने कहा कि मुलाकात होती रहती है, इसमें राजनीति क्या खोज रहे हैं, हम लोग मजबूती से nda के साथ हैं और रहेंगे, कोई समस्या नहीं है। दो दिनों में दो बार भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और सांसद संजय जायसवाल भी उपेंद्र कुशवाहा से बंद कमरे में आधे घंटे बातचीत के बाद बिना मीडिया से बातचीत किए निकल गए। उपेंद्र कुशवाहा ने भी चुप्पी साध ली है। शनिवार को शाम उपेंद्र कुशवाहा ने घर उनकी पार्टी के नेताओं की बैठक चलती रही। उपेंद्र कुशवाहा की चुप्पी से साफ है nda में ऑल is well नहीं है। सीटों के बंटवारे को लेकर घमासान जारी है। सूत्रों के अनुसार उपेंद्र कुशवाहा और संतोष मांझी को भाजपा के तरफ से एक एक सीट का ऑफर है, जबकि दोनों दो दो सीट की मांग पर अड़े हुए हैं। बिहार में chiragpaswan से अमित शाह की मुलाकात हुई और दावा किया गया कि सब ठीक है। जानकारी के अनुसार जदयू 17 सीटों की मांग पर अड़ा हुआ है। भाजपा 17 सीटिंग सीट से कम पर लड़ने के पक्ष में नहीं है। ऐसे में मात्र 7 सीटों के सहारे 4 सहयोगियों को साधना मुश्किल साबित हो रहा है भाजपा के लिए, जिस पर जदयू कुछ भी साफ-साफ कहने से बचता दिख रहा है और दावा कर रहा है कि nda में ऑल is well है, वही कहीं कोई दिक्कत नहीं है। सीट बंटवारे पर तस्वीर तब साफ हो सकती है जब nitishkumar विदेश दौरे से वापस लौटेंगे और nda के तमाम सहयोगियों में बातचीत होगी, लेकिन फॉर्मूला क्या होगा अभी तक तस्वीर साफ नहीं है। सूत्रों के अनुसार केवल सीटों की संख्या को लेकर ही नहीं बल्कि सीटों की अदला बदली को लेकर भी पेंच फंसा हुआ है। chiragpaswan अपने प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी के लिए जदयू की सीटिंग सीट वाल्मीकि नगर मांग रहे हैं, तो nitishkumar बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद के लिए एलजेपी की वैशाली की सीट मांग रहे हैं। सूत्रों के अनुसार chiragpaswan को हाजीपुर सीट भाजपा देने को तैयार है, लेकिन चिराग 5 से कम सीटों पर मानने को तैयार नहीं है। राजद और कांग्रेस की नजर chiragpaswan और उपेंद्र कुशवाहा पर टिकी है। राजद ने chiragpaswan को बिहार की 6 लोकसभा सीट देने का ऑफर दिया है। कांग्रेस ने उन्हें 2 सीट यूपी में देने का ऑफर भी दे दिया है। वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो मुकेश सहनी की बात बीजेपी आरजेडी दोनों के साथ चल रही है, लेकिन सहनी एनडीए के साथ जाकर अपनी जीत पक्की करना चाहते हैं। मुकेश सहनी और उपेंद्र कुशवाहा के लिए तभी कोई रास्ता निकल पाएगा जब भाजपा जदयू दोनों अपनी कुछ सीटिंग सीटें उनके लिए छोड़ने को तैयार होंगी। तो आपको बता दें, कहीं ना कहीं जो पेच है वो seat sharing में फंसता दिखाई दे रहा है। हालांकि भाजपा के तमाम नेता और nda के सहयोगी दल के जो तमाम नेता है वो लगातार ये कह रहे हैं कि nda में ऑल इज वेल है, लेकिन जो वरिष्ठ नेता हैं बिहार भाजपा के वो लगातार अपने सहयोगियों को मनाने में जुटे हुए हैं, जिसको लेकर आए दिन कोई ना कोई तस्वीर सामने आती ही रहती है। कल भी नित्यानंद राय संतोष मांझी से मिलने उन्हें मनाने के लिए पहुंचे हुए थे। हालांकि मीडिया से बात करने के दौरान उन्होंने कहा कि nda में सब कुछ ठीक है, सब कुछ ऑल इज वेल है। अब seat sharing का फॉर्मूला कब तक तैयार हो पाता है, किस तरीके से जो बंटवारे हैं सीटों की वो हो पाती है, ये देखना भी अब काफ़ी दिलचस्प होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए citypostlive. इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।